नमस्कार, मैं हूं साक्षी शर्मा और आप देख रहे हैं the Nagari news. Pushkar का नाम मन में आते ही दो चीजें सबसे पहले दिमाग में आती हैं। पहली तो brahma जी का मंदिर और दूसरा यहाँ का मेला। यूं तो मेले पूरे देश में कहीं ना कहीं रोज लगते हैं, पशुओं के मेले भी लगते रहते हैं, लेकिन pushkar में जो मेला लगता है उसकी बात ही अलग है। यहाँ ऊंटों का मेला लगता है और ये मेला इतना मजेदार होता है कि लोग दांतों तले उंगली दबा लेते हैं। मेले की शुरुआत kartikpurnima के दिन होती है। पुष्कर मेला कई सालों से लगता आ रहा है और राजस्थान सरकार इसके लिए विशेष अनुदान भी देती है। ये मेला रेत पर कई किलोमीटर तक लगता है। इस मेले में खाने पीने से लेकर झूले, नाच गाना सब होता है। पुष्कर मेले में हजारों की संख्या में देश विदेश से लोग आते हैं और मजेदार बात तो यह है कि अधिकतर विदेशी सैलानी राजस्थान में सिर्फ इस मेले को देखने आते हैं। पुष्कर मेला काफी प्रसिद्ध है और देश से लेकर विदेश तक इसकी काफी चर्चाएं होती हैं। इस बार अंतर्राष्ट्रीय पुष्कर पशु मेला दो हज़ार तेईस महज सात दिन का ही होगा। बता दें कि पहले ये मेला कार्तिक शुक्ल एकम चौदह नवंबर से शुरू होकर उनतीस नवंबर तक चलना था, लेकिन अब यह कार्तिक शुक्ल एकम चौदह नवंबर से शुरू होकर अष्टमी यानी बीस नवंबर तक ही चलेगा। बताया जा रहा है कि पुष्कर पशु मेले के इतिहास में यह पहली बार है जब पशु मेला महज सात दिन का ही होगा। हालांकि धार्मिक मेला कार्तिक शुक्ल की एकादशी तेईस नवंबर से पूर्णिमा सत्ताईस नवंबर तक ही भरेगा। चलिए आपको बताते हैं आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। दरअसल राजस्थान में नवंबर को चुनाव होने हैं और विधानसभा चुनाव में मतदान प्रतिशत प्रभावित ना हो, इसके लिए यह निर्णय लिया गया है। पहले पशु मेला चौदह से उनतीस नवंबर तक आयोजित होना था। इस संबंध में सितंबर में जिला कलेक्टर डॉक्टर भारती दीक्षित ने संबंधित विभागों को मेले की तैयारियों के लिए दिशा निर्देश भी दे दिए थे, लेकिन फिर तेरह अक्टूबर को कलेक्टर डॉक्टर दीक्षित की अध्यक्षता में हुई मेला सलाहकार समिति की बैठक में मेले को अब चौदह से बीस नवंबर तक आयोजित करने का निर्णय लिया गया है। आपको बता दें कि हमेशा पशु मेला तेरह से चौदह दिन का चलता है और धार्मिक मेले के दौरान भी मेला क्षेत्र पशुओं के रौनक से आबाद रहता है, लेकिन इस बार पर्यटकों को पशुओं की रौनक देखने को नहीं मिलेगी। वहीं ये भी बताया जा रहा है कि इस बार मेले में सांस्कृतिक कार्यक्रम भी नहीं होंगे, जो पहले बीस से छब्बीस नवंबर तक होने थे। बता दें कि कार्तिक शुक्ल एकादशी तेईस नवंबर से छब्बीस नवंबर तक पशु प्रतियोगिताएं होनी थी और पुरस्कार वितरण समारोह कार्तिक शुक्ल पूर्णिमा यानी सत्ताईस नवंबर को होना था और इसी तरह मेले का समापन उनतीस नवंबर को होना था, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। मेला चौदह नवंबर से शुरू होकर बीस नवंबर को खत्म हो जाएगा। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।